सभी का मैं जीत आप सभी का स्वागत करता हूं एक बार फिर। I hope आप सभी बहुत अच्छे हो और स्वस्थ हो घर पर। कीप लर्निंग कीप ग्रोइंग, सीखते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। जिस तरीके से आपने थंबनेल में पार्ट फाइव में आपने पढ़ा है कि एस ई एस सीखने का सबसे आसान तरीका और सबसे इजी तरीका, तो बिल्कुल करेक्ट है। आज इस तरीके से इस फोकस से मैं आपको इस एस ई एस का प्रयोग सिखा दूंगा कि आप सोच भी नहीं सकते। बस थोड़ा सा समय आपको देना पड़ेगा, बाकी एस ई एस आप हंड्रेड परसेंट सीख जाएंगे। प्रॉब्लम कहाँ आती है कि जब एस ई एस का नियम हम पढ़ते हैं तो हमें ये नहीं पता रहता है कि एस ई एस का प्रयोग कहाँ होता है। तो ध्यान से सुनिएगा, प्रेजेंट सिंपल में जिसमें ताहे तीये तेहे वाक्य के पीछे आता है वहाँ पर हम एस ई एस और आई एस का प्रयोग करते हैं। किंतु कन्फ्यूजन हमें कहाँ होता है कि एस कहाँ लगाएं, ई एस कहाँ लगाएं और आई एस का प्रयोग कहाँ लगाएं। इनके एग्जाम्पल सहित हम समझेंगे। और इससे पहले कई टीचर्स या कई लेक्चर हम लेते हैं, क्लास में लेते हैं, पीछे वाली बेंच पर बैठे रहते हैं, किंतु हमें वोवेल और कॉन्सोनेंट्स के पहले बताया नहीं जाता कि वोवेल क्या होते हैं और कॉन्सोनेंट्स क्या होते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा, वोवेल स्वर और व्यंजन को, इनको पढ़ना बहुत ज़रूरी हो रहता है, क्योंकि ये सीख गए वोवेल और कॉन्सोनेंट्स तो मुझे पूर्णतः उम्मीद है कि आपको एस ई एस का नियम परफेक्ट समझ में आ जाएगा। तो मैं आपको ले चलता हूं सबसे पहले कि वोवेल किसे कहते हैं और कॉन्सोनेंट्स किसे कहते हैं। तो बेसिकली वोवेल और कॉन्सोनेंट्स स्वर और व्यंजन होते हैं, जिसे हिंदी में हम स्वर और व्यंजन बोलते हैं, ठीक है ना। तो इंग्लिश में वोवेल और कॉन्सोनेंट्स कौन कौन से रहते हैं, तो ध्यान ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि एबीसीडी में पूरे 26 लेटर रहते हैं। कितने रहते हैं? 26 लेटर रहते हैं, जिसमें से ए ई आई ओ यू ऐसे फाइव लेटर ऐसे रहते हैं जो कि कॉन्सोनेंट्स होते हैं। ए ई आई ओ यू को छोड़ करके जो 21 जो लेटर बचते हैं एबीसीडी में, उन सभी को हम कॉन्सोनेंट्स कहते हैं, ठीक है ना। ए ई आई ओ यू को छोड़ करके इनको कॉन्सोनेंट्स कहते हैं। तो इसको मैं अलग चिपका देता हूं ताकि आपको आसानी से जब ए सी एस का रूल जब मैं पढ़ाऊंगा तो आपको आसानी से फटाक से आ जाएगा कि हाँ यहाँ पे क्या लगाना है, एस लगाना है कि एस लगाना है कि आई ई एस लगाना है, ठीक है ना। तो आप समझ में आ गया होगा आपको कि ए ई आई ओ यू को छोड़ करके जो बचते हैं उन्हें कॉन्सोनेंट्स कहते हैं और ए ई आई ओ यू को वोवेल कहा जाता है। I hope इतना तो आपको समझ में आ गया। एस ई एस पढ़ने से पहले मैं यहाँ पे कुछ रूल्स को चिपका देता हूँ। उन रूल्स को, ठीक है ना, आपको ध्यान देना है। इन रूल को जो जो मैं पढ़ाता हूँ उनके अनुसार आप समझिएगा वन बाय वन कि कहाँ पर एस लगाना है, कहाँ पे ई एस लगाना है और कहाँ पे आई ई एस का प्रयोग करना है। तो ध्यान रखिएगा, सबसे पहला रूल ये कहता है एस वाला, एस वाला सबसे पहले रूल का कितने रूल है एस वाले में वो मैं आपको समझा देता हूँ, एस एस वाले, ठीक है ना, कि एस कहाँ लगाया जाता है। तो ध्यान से सुनिएगा, जब कोई वर्ब कॉन्सोनेंट से खत्म होती है, ध्यान से सुनिएगा, जब कोई वर्ब कॉन्सोनेंट्स से खत्म होती है तो वहां पर एस लगाया जाता है। अब कॉन्सोनेंट आपको पता ही है कि कौन-कौन से हैं। एग्जाम्पल नंबर पहला देखिए, स्लिप, जैसे यहां पे आ गया है स्लिप। स्लिप के पीछे वाला जो पी है वो वोवेल है कि कॉन्सोनेंट है, आप ये बताइए। अभी मैंने आपको बताया क्या है कॉन्सोनेंट। स्लिप, स्लिप में क्या लगा देंगे, एस, स्लिप्स हो जाएगा। दूसरा है बुक, बुक में जो के है वो कॉन्सोनेंट्स है, तो एस ई एस में से आई ई एस में से आप क्या बिना, ठीक है ना, बिना डरे आपको लगाना है, क्या लगाना है, एस, तो बुक की क्या हो जाएगी, बुक्स, ठीक है ना। इसके बाद वुड आ गया, W double O D, wood, wood में जो डी है वो कॉन्सोनेंट्स है, तो फटाक से एस लगा दिए, वुड का क्या बन जाएगा, वुड्स, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो पहला रूल आपको बहुत अच्छी तरीके से आया होगा, ठीक है ना। रूल नंबर दूसरा देखिए, ठीक है ना, एस वाला। जब कोई वर्ब वोवेल ई से खत्म होती है, जब कोई वर्ब वोवेल ई से खत्म होती है किंतु सेकंड लास्ट लेटर यदि कॉन्सोनेंट्स रहता है तो वहां पर भी एस लगाया जाता है। अगर कोई वर्ब वोवेल ई से खत्म होती है, क्योंकि ई एक वोवेल है, अभी मैंने ए ई आई ओ यू पांच बताए थे, उसमें ई आया था, वोवेल है। अगर वोवेल ई से खत्म होती है और सेकंड लास्ट लेटर उसके जस्ट पीछे वाला लेटर जो है यदि वो कॉन्सोनेंट रहता है तो वहां पर भी आप एस का प्रयोग करेंगे। जैसे एग्जाम्पल नंबर पहला देखिए, जैसे आ गया हमारे पास write, W R I T E, T, ठीक है ना, ई के बाद टी आ गया, टी कॉन्सोनेंट है तो टी कॉन्सोनेंट्स आ गया यहाँ पर, तो टी कॉन्सोनेंट्स है तो यहाँ पर, यहाँ पे भी क्या लगा देंगे हम, ई के बाद एस, तो राइट का क्या बन जाएगा, राइट्स, क्या बन जाएगा, राइट्स, ठीक है ना। इसके बाद हमने ब्राइट लिख दिया, ब्राइट, ब्राइट के भी पीछे क्या है, ब्राइट के पीछे भी क्या है, ई, और इसके पीछे भी टी, तो ब्राइट का क्या हो जाएगा, ब्राइट्स। काइट आ गया, K I T E, kite, kite में भी टी है और इसके पीछे ई है, तो काइट का क्या हो जाएगा, काइट्स, क्या हो जाएगा, काइट्स, ठीक है ना। इस तरीके से हम इसका प्रयोग करेंगे। माइट, एम आई टी ई, यदि माइट भी आ गया तो माइट का क्या हो जाएगा, माइट्स, ठीक है ना। इस तरीके से हम यूसेस करेंगे। बाइक है, bike, B I K E, bike, bike के पीछे के है, ठीक है ना, सेकंड लास्ट लेटर के है, कॉन्सोनेंट है, तो इसमें भी क्या लगा देंगे, एस, तो बाइक का क्या हो जाएगा, बाइक्स, ठीक है ना, क्या हो जाएगा, बाइक्स। तो दो रूल आपने इसके पढ़ लिए। तीसरा रूल आपको ये देखना है कि यदि, ठीक है ना, यदि कोई वर्ब आई ई से खत्म होती है, यदि कोई वर्ब आई ई से खत्म होती है तो वहां पर भी आप एस का प्रयोग करते हो, आई ई से, ठीक है ना, कोई वर्ब। जैसे हमारे पास आ गया लाई, लाई एक वर्ब है लेटना, जिसे हम हिंदी में लेटना कहते हैं, एल आई ई, लाई। लाई में आई ई से खत्म हो रही है तो एस लगा दिया आप। लाई का क्या बन जाएगा? Lies. Tie, T I E, tie, tie का क्या बन जाएगा? टाइस। माई आ गया, एम आई ई माई, तो माई का क्या बन जाएगा? माइज। तो इस तरीके से, ठीक है ना, ये आप समझ में आ चुका होगा। इसके बाद नेक्स्ट रूल, अब ये एस एस कहाँ लगाते हैं, ये रूल आपके खत्म हुए, इस इस जगह आप एस का प्रयोग करते हो। अब ई एस पर ले चलता हूं कि ई एस कहाँ लगाते हैं। जब कोई वर्ब, जब कोई वर्ब ओ से खत्म होती है, जब कोई वर्ब वोवेल ओ से खत्म होती है, अब वोवेल क्यों है? ए ई आई ओ, ओ एक वोवेल है, वोवेल ई से खत्म होती है तो वहां पर ई एस लगाया जाता है। क्या लगाया जाता है? ई एस लगाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल नंबर पहला हम समझते हैं, जैसे गो आ गया हमारे पास, क्या आ गया? गो। गो में पीछे क्या है? ओ, तो गो का क्या बन जाएगा ऑटोमेटिकली? गोस। जैसे डू है, डी ओ, ठीक है ना, डू है तो डू का क्या हो जाएगा? डस, डी ओ, डू का क्या हो जाएगा? डस। इसके बाद यदि वर्ब, ठीक है ना, यदि verb O X C H double S Z, ठीक है ना, O X C H double S Z से खत्म होती है तो वहां पर भी आप किसका प्रयोग करते हो? किसका प्रयोग करते हो आप? ई एस का प्रयोग करते हो, ठीक है ना। दो रूल है इसके, पहला रूल तो ओ से खत्म होती है, दूसरा rule in in word O X C H double S S H और जेड से खत्म होती है तो वहां पर भी किसका प्रयोग करते हैं हम? ई एस का प्रयोग करते हैं। एस एच भी होना चाहिए, ठीक है ना, बाद में आपसे बोल दिया एस एच भी होना चाहिए। जैसे सबसे पहला एग्जाम्पल वॉच, वॉच में हम देखते हैं कि इसमें क्या आ जाता है? W A T C H, watch में पीछे क्या आ जाता है? सी एच, तो वॉच का क्या हो जाएगा? वॉचेस। क्या हो जाएगा? वॉचेस। कैच, कैच में भी क्या आता है? सी एच, तो कैच का क्या हो जाएगा? कैचेस। क्या हो जाएगा? कैच का कैचेस। बज आ गया, बी यू जेड, बज, बज में जेड है पीछे, तो जेड के पीछे भी क्या लगता है? हमेशा ध्यान रखना, बज का भी क्या हो जाएगा? बजस। क्या हो जाएगा? बजस। जैसे आ गया पुश, क्या आ गया? पुश, तो पुश, पुश में एस एच आ गया तो पुश का क्या हो जाएगा? पुशेस। ऑक्स आ गया, ox, ox O X, ox के पीछे एक्स आ गया तो ऑक्स का क्या हो जाएगा? ऑक्सेस। क्या हो जाएगा? ऑक्स का भी ऑक्सेस, ठीक है ना। ये आपके जो रूल है ये दो, ये ई एस के हैं, बाकी ऊपर वाले जो रूल है आपके वो ओनली एस के हैं, ठीक है ना। इतना आपको आई होप समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। ध्यान से समझ आ रहा हूँ, फोकस करके सीखिएगा, ठीक है ना। इसके बाद अब आई ई एस कहाँ लगाते हैं? एस हमने सीख लिया कि यहाँ पे एस लगता है, ई एस यहाँ। अब आई ई एस कहाँ लगाते हैं, ध्यान से फोकस करिए।
अगर कोई वर्ब, ठीक है ना, वाई से खत्म होती है, किससे खत्म होती है, वाई से खत्म होती है और सेकंड लास्ट लेटर यदि कॉन्सोनेंट रहता है, क्या रहता है, कॉन्सोनेंट्स रहता है, तो वहां पर वाई को हटा करके आई ई एस में बदला जाता है, ठीक है ना। जैसे एग्जाम्पल आ गया ट्राई, ट्राई, ट्राई में टी आर वाई, ट्राई, तो ट्राई में वाई को हटाकर उसी वाई को आई ई एस में आप बदल दीजिए, ठीक है ना, क्योंकि आर क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो उस वाई को हटाकर आप किस में बदलेंगे, कॉन्सोनेंट, तो ट्राई का क्या हो जाएगा, ट्राइस। वोरी आ गया, डब्ल्यू ओ डबल आर वाई, वोरी, तो वोरी में भी आप किसका प्रयोग करेंगे, वाई को हटाइए और आई ई एस लगा दिए, वोरी का क्या बन जाएगा, वोरेस। और क्राई, क्राई आ गया, क्राई मीन्स चिल्लाना, वर्ब है, तो क्राई में पीछे वाई आ गया, तो क्राई का भी क्या बन जाएगा, क्राइस, क्या बन जाएगा, क्राइस, ठीक है ना। टैली, ठीक है ना, क्या आ गया, tally, T E double L Y, tally, tally में वाई आ गया, तो टेली में वाई आ गया तो किसको हटाएंगे, वाई को, और एल क्या है, कॉन्सोनेंट है, तो टेली का क्या हो जाएगा, टैलिस, क्या हो जाएगा, टैलिस। इस तरीके से हमारे जो रूल हैं इसके अकॉर्डिंग ही एस ई एस और आई ई एस का प्रयोग किया जाता है। कभी भी आप Tense पढ़ें तो बिना, ठीक है ना, बिना अफेयर होके, बिना डरे और बिना, ठीक है ना, रूल के आप एस ई एस और आई ई एस का प्रयोग ना करें। इन रूल के अकॉर्डिंग आप S E S I E S का प्रयोग करें। कहीं भी बैठे हो, किसी भी जगह बैठे हो, हंड्रेड परसेंट आपकी इंग्लिश में करेक्शन नहीं होगा और ना आपकी इंग्लिश, ठीक है ना, वहाँ पर शानदार तो रहेगी सही और बहुत शानदार रहेगी, क्योंकि हर एक जब भी आप एस ई एस का प्रयोग करेंगे तो आपके पास रूल के अकॉर्डिंग आपके पास एस ई एस रहेगा, तो आप ऑटोमेटिकली एस ई एस का ऑटोमेटिकली प्रयोग कर दोगे। तो आई होप यह लेक्चर आपको बहुत शानदार लगा होगा। यदि ये पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करना तो भूलना ही नहीं है कि कौन सा रूल आपको समझ में नहीं आया, उसको रिटर्न में आपको, ठीक है ना, समझा दूंगा, तो कमेंट्स लिखना ना भूलें। जल्दी से चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आने वाले नोटिफिकेशन आपके पास जल्दी से प्राप्त हो सके। We have completed the lesson one. Keep learning and keep growing. सीखते रहिए, बढ़ते रहिए फ्यूचर में ताकि आपको प्रॉब्लम ना आए। तब तक के लिए see you again next chapter में मिलूंगा। इसी के अनुसार अकॉर्डिंग में क्या सीखते हैं नेक्स्ट लेसन में हम सीखेंगे, जल्दी ही आने वाला है आपके पास।